हम सब जानते हैं कि sab tv revamp होकर फिर से एक कॉमेडी चैनल बनने जा रहा है। दूसरी ओर sony tv भी REVAMP कर रहा है एंड REVAMP के बाद उन्हें चाहिए हाई टीआरपी शोज जो कि उनके लिए अच्छी टीआरपी और व्यूअरशिप लेकर आए। ऐसे में मैं एक ऐसे आइडिया के बारे में बात करने जा रहा हूँ, एक ऐसा तरीका जिससे sony tv और sab tv दोनों को अपना जो चीज़ चाहिए वो मिल सकती है एंड दोनों के REVAMPS सक्सेसफुल हो सकते हैं इस मेथड से। तो मैं बात करने वाला हूँ पहले sab tv की। तो गाइस tenali rama सीरियल आने वाला है हम जानते हैं, और इसको जो टाइम स्लॉट दी गई है वो आठ बजे वाली सोची गई है इसकी प्राइम टाइम स्लॉट। अब इसी के साथ आठ बजे पे badal pe paon hai सीरियल को रिप्लेस करने जा रहा है। तो गाइस badal pe paon hai के साथ अब कुछ भी हो सकता है, या तो टाइमिंग बदल सकती है या तो शो को ऑफ एयर किया जा सकता है, लेकिन ऑफ एयर का नोटिस अभी तक तो चैनल वालों ने कास्ट एंड क्रू को नहीं भेजा है। तो ऐसे में अगर सीरियल को बंद किया जाता है, अगर शो को ऑफ एयर किया जाता है, तो ये शो के साथ फेयर डेफिनेटली नहीं होगा, because भले ये सीरियल कॉमेडी नहीं है लेकिन कुछ लोग इससे स्टिल जुड़े हुए हैं एंड शो की परफॉर्मेंस बढ़िया चल रही थी sab tv की आठ बजे वाली टाइम स्लॉट के ऊपर। एंड इसी के साथ साथ sab tv के कुछ और ड्रामा सीरियल्स भी जैसे कि pushpa impossible एंड wagle ki duniya, जिनका मैं तो फ़ैन नहीं हूँ लेकिन बहुत सारे फैंस स्टिल हैं एंड वो शोज़ टीआरपी रेटिंग में अच्छा परफॉर्मेंस देते आए हैं। अगर कभी sab tv वाले कॉमेडी बनाने के चक्कर में ये वाले शोज़ को ऑफर करने का फैसला लेते हैं तो डेफिनेटली इनके साथ जो प्रोडक्शन है उनके साथ भी फेयर नहीं होगा, एक्टर्स के साथ फेयर भी नहीं होगा एंड इनके जो फैंस हैं उनके साथ भी ये चीज़ फेयर नहीं होगी। तो गाइज़ मैं ये कहता हूँ कि इन्हें ऐसा करना चाहिए कि जब sab tv नए कॉमेडी शोज़ लेकर आने लग जाता है तो इन शोज़ को शिफ्ट कर देना चाहिए sony tv चैनल की तरफ और इनकी ओरिजिनल वाली टाइम स्लॉट्स पर ही। इससे क्या फ़ायदा होगा गाइस? इससे sab tv को तो ये फ़ायदा होगा कि उन्होंने कॉमेडी सीरियल्स चाहिए एंड उनके ड्रामा शोज़ चले जाएंगे, वो अपने हाई टीआरपी वाले कॉमेडी शोज़ को भी स्टार्ट कर लेंगे। इससे फैंस को ये फ़ायदा होगा कि उनके फेवरेट सीरियल्स वो देख पाएंगे बस एक दूसरे चैनल पे एंड सीरियल्स स्टिल कंटिन्यू होंगे। एंड इससे sony tv वालों को क्या फ़ायदा होगा? sony tv को ये फ़ायदा होगा उनकी जो टाइम स्लॉट्स डेड पड़ी हैं इतने ज़्यादा टाइम से, वहाँ पर उनको एक गारंटेड व्यूअरशिप मिल जाएगी। कहने का मतलब ये है अब sony tv भले ही नए नए शोज़ लेकर आ जाए तो ज़्यादा सौ परसेंट हम नहीं कह सकते कि वो अच्छी टीआरपी ही लेकर आएंगे, लेकिन अगर sab tv के ये जो एग्जिस्टिंग सीरियल्स हैं badal pe paon hai, वागले और पुष्पा, अगर इनको सोनी पे ओरिजिनल वाली टाइम स्लॉट्स पे शिफ्ट कर दिया जाता है तो ये गारंटीड है कि इनकी सारी व्यूअरशिप, इनकी सारी जनता sony tv पर शिफ्ट होके ये वाले सीरियल्स को देखेगी एंड ज़्यादा से ज़्यादा इनकी जो व्यूअरशिप sab tv पे आ रही थी एटलीस्ट उससे थोड़ी बहुत भले ही कम भी हो जाए लेकिन sony tv पे भी वो आएगी। तो इससे गारंटीड सक्सेस sony tv को भी मिलेगा एंड sab tv को जो कॉमेडी शोज लेकर आने हैं वो भी मिल जाएंगे एंड किसी भी फैन के साथ और किसी भी शो के साथ नाइंसाफ़ी भी इस तरह से नहीं होगी।
दूसरी ओर sony tv पे नए नए शोज़ भी चलो उनके REVAMP के बाद आने ही हैं, लेकिन जब तक उनके नए शोज़ नहीं आ जाते तब तक ये वाले सीरियल्स को वहाँ पर शिफ्ट करके उनकी व्यूअरशिप बढ़ाई जा सकती है एंड उनके नए शोज़ को भी इससे ज़्यादा एक्सपोजर मिल सकता है, because इतनी ऑडियंस sab tv वाली जब sony tv को देखने लग जाएगी एंड वहाँ पे प्रोमोज भी देखेगी sony tv के दूसरे अपकमिंग लाइनअप को लेकर, फिर बाद में भले ही sony tv वाले भी ये शोज़ को उड़ा दें, इनको ऑफर कर दें, लेकिन वो अपने नए शोज़ को लेकर आएंगे तो उनको भी एक्सपोजर थोड़ा ज़्यादा मिलेगा एंड sony tv वालों की व्यूअरशिप थोड़े टाइम के लिए बढ़ी तो होगी एंड उससे उनका भी फ़ायदा हो जाएगा इसी तरीके से, because आज के टाइम में sony tv को कोई भी नहीं देख रहा है एंड उनके नए शोज़ की जो मार्केटिंग है cid को छोड़कर बाकी सारे शोज़ की ऑफ कोर्स आगे तक नहीं जाती है। cid तो बहुत बड़ा नाम है तो ऑफ कोर्स पूरे इंडिया में हर किसी को पता चल गया कि उसका नया सीज़न आ रहा है। तो एनीवेज मेरे कहने का मतलब यही था कि अगर sab tv off air करने की सोचता है अभी अपने वाले ड्रामा शोज़ को, वैसे तो अभी के लिए कोई भी ऐसी कंफर्मेशन नहीं है, sab tv ने कोई भी ऑफ एयर के नोटिस ये वाले सीरियल्स को नहीं भेजे हैं, लेकिन आगे चलकर sab tv बहुत स्ट्रिक्ट होने वाला है अपने कॉमेडी वाले रूट को लेकर। तो अगर ये शो को बंद करने के सोचते हैं ड्रामा वाले को, तो मेरा ये सजेशन रहेगा कि इनको बंद करने से अच्छा इनको सोनी पे शिफ्ट कर दिया जाए, उससे दोनों चैनल्स का फ़ायदा रहेगा एंड फैंस का भी फ़ायदा रहेगा। बाकी ये सिर्फ एक मेरा सुझाव है, ये सिर्फ मेरा एक आइडिया है, चैनल वाले ऐसा करें ना करें वो तो उनके ऊपर है। एंड आने वाले टाइम में, आने वाले हफ्तों में हमें सब पता चल जाएगा कि sab tv एक्चुअल में करने क्या वाला है, क्या अपने ड्रामा शोज़ को बंद कर देगा, क्या अपने ड्रामा शोज़ को स्टिल चलने देगा, साइड बाय साइड कॉमेडी भी लेकर आएगा, लेकिन एक्चुअल में क्या होगा आने वाले दिनों में ही हमें पता चलेगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये जो मेरा सुझाव है आपको सही लगा या फिर नहीं, और अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मुझे लगता है कि हाँ, sab tv पे कॉमेडी शोज़ ही होने चाहिए सिर्फ, एंड sony tv पे दूसरे टाइप के शोज़ होने चाहिए। sony tv का डेफिनेटली इससे फ़ायदा हो सकता है sab tv के शोज़ थोड़े टाइम के लिए दिखाने से। ऐसे और SAB TV and Sony TV revamp related videos पाने के लिए हमारे चैनल Tellywood Updatez को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आप कोई वीडियो मिस ना करें। फिलहाल के वीडियो में इतना ही, अभी के लिए चलता हूँ, गुड बाय।